Hello friends, welcome to our new video of Reliance Communication. तो फ्रेंड्स, Reliance Communication में अगर हम लास्ट वन मंथ की बात करेंगे तो हमें कंटिन्यूसली जो है वो गिरावट देखने को मिली है। और इसी यही वो टाइम था जब मैंने हमारे सब व्यूअर्स को बोला था कि आप यहाँ पे आपका प्रॉफिट जो है बुक कर ले, जबकि ये जो बीएसई पे ऑलमोस्ट फाइव रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा था, लेकिन उसके बाद हमें कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिली। उसके पीछे बहुत से रीजंस है फ्रेंड्स। अगर हम लास्ट वीक की बात भी करेंगे तो अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली, लेकिन अगर हम करंट सिचुएशन देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आज पाँच सर फाइव परसेंट का जो है अपर सर्किट इसमें लगने को देखा है हमने। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं यही चीज़ बोलना चाहूँगा कि Reliance Communication में एज सच ऐसा कुछ बचा नहीं है। मैं बार बार यही चीज़ बोलते आ रहा हूँ, जब भी भी आपको प्रॉफिट बुक करने का चांस मिलता है अच्छा खासा तो आप डिसीजन ले सकते हो। बहुत से वीडियोस में मैं ऐसा भी सुन चुका हूँ और ऐसा देख चुका हूँ कि ये शेयर फिर से उसके ऑल टाइम हाई पे जा सकता है वगैरह वगैरह, जो कि आठ सौ चवालीस है। तो वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है फ्रेंड, क्योंकि आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हो कि वोडाफोन आइडिया ये already well established telecom sector की कंपनी है, जो भी जो खुद भी बहुत सारे चैलेंजेस फेस कर रहा है इंडियन टेलीकॉम सेक्टर में, क्योंकि जियो ने बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कर दिया है जो इंडियन टेलीकॉम सेक्टर है वो। तो जियो की हिस्सेदारी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, बहुत से यूज़र जियो में जा चुके हैं। लास्ट टाइम ही मैंने न्यूज़ में ये चीज़ आप लोगों के साथ शेयर किया था कि ऑलमोस्ट 3.5 बिलियन जो है ईच वोडाफोन आइडिया और एयरटेल के जो कस्टमर्स है वो कम हो गए और वो जियो के साथ जुड़ चुके हैं। तो मैं यही बोलना चाहूँगा कि उनके कंपैरिजन में Reliance Communication ऑलरेडी बैंक्रप्सी की तरफ जा चुकी है, इनके पास एज सच कुछ बचा नहीं है। तो इसके बारे में मैंने और एक वीडियो बनाया था, बहुत पहले बनाया था, टेन मिनट्स का वीडियो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसकी लिंक भी दे दी है, आप बस उसको बिना स्किप करे देखिए, आपको सब पता चल जाएगा कि Reliance Communication के पास क्या बचा है, जो बचा है वो क्या प्राइस में बिक सकता है और उसको कौन बाय कर सकता है। तो मैं एसेट्स की बात कर रहा हूँ, उसमें बहुत कुछ आता है। एसेट्स में उनके टावर्स आते हैं, डेटा सेंटर्स आते हैं और भी कुछ चीज़ें हैं, fibre like fibre optic cable का जो जाल है उनका खुद का वो भी आता है। तो उसको क्या प्राइस में कौन सी कंपनी खरीदेगी वो सब डिटेल्स वहाँ पे आपको मिल सकते हैं। लेकिन ये बहुत लाइक बहुत रेयर केस में हम बोल सकते हैं, हो सकता है कि हमें फिर से जो है Reliance Communication पचपन या फिर एट हंड्रेड ऐसे प्राइस रेंज में जाता हुआ दिख सकता है। अगर आपको ऐसा कोई बोल रहा है कि ये फिर से यहाँ तक जाता है तो बहुत मतलब वो चीज़ इम्पॉसिबल है फ्रेंड्स। मैं ये नहीं कह रहा कि हो ही नहीं सकता, मार्केट में कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, लेकिन ये इम्पॉसिबल है क्योंकि ऑलरेडी वो एसेट सेल करने की बात कर रहे हैं और उस टाइम पे आप कंपनी के शेयर्स पे वापस उनके ऑल टाइम हाई पे जाने का एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते। तो उसी रिगार्ड्स में मैं आप लोगों के साथ आज रिसेंट की दो न्यूज़ शेयर करना चाहता हूँ। आप बिना स्किप करे इस न्यूज़ को समझिए। पहला जो न्यूज़ है आप यहाँ पे देख सकते हो, Airtel, Tata communication, Reliance communication, RailTel among 34 firm found violating internet services licence rules government. तो ये कंपनियाँ प्लस 34 कंपनियाँ को जो है गवर्नमेंट इशू को लाइक गवर्नमेंट को ऐसा लग रहा है कि ये कंपनियों ने जो है कि इंटरनेट सर्विसेज के जो रूल्स है वो वायलेट किए है गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से। तो ये वाला पहला न्यूज़ था। और दूसरा न्यूज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, bankruptcy court to decide whether Reliance communication can keep its spectrum licence और नॉट. तो अभी ये बैंक्रप्सी कोड जो कोर्ट है वो डिसाइड करने वाला है कि Reliance Communication के पास जो स्पेक्ट्रम लाइसेंस है वो रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। अगर स्पेक्ट्रम लाइसेंस की अगर बात करेंगे हम फ्रेंड्स तो वो ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड करोड़ में जो है Reliance Communication ने जो है वो बाय किया था। इसके लिए उन्होंने दस हज़ार गिने थे। तो वो अभी डिसाइड होने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि RCom is under insolvency proceeding before Mumbai bench of the NCLT, National Company Law Tribunal, and has been under moratorium since May 15, 2018. The company has spent over 10,000 crore to acquire spectrum, senior advocate Ravi Kadam informed the tribunal. तो ट्रिब्यूनल को ये बताया है, ये जो सीनियर एडवोकेट है इन्होंने कि उन्होंने Reliance Communication ने ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड करोड़ जो है वो ये वाला जो स्पेक्ट्रम था उनका वो एक्वायर करने के लिए स्पेंड किए थे। तो यहाँ पे भी आप न्यूज़ में देख सकते हो कि ऑलरेडी इंसॉल्वेंसी प्रोसेस स्टार्ट हो चुके हैं। और उनके बाकी के साथ मैं इस वीडियो में भी आप लोगों को बता देता हूँ कि उनके जो बाकी का जो Reliance Communication का फ्यूचर बचता है वो ये है कि उनके एसेट्स पे बोली लगेगी और कोई भी लीडिंग टेलीकॉम कंपनी हम बोल सकते हैं, उसमें कोई भी हो सकता है, वोडाफोन आइडिया हो सकता है या फिर B S N L government office और लाइक बी एस एन एल भी चल रहा है टेलीकॉम में <clears throat> वो हो सकता है, या फिर एयरटेल हो सकता है या जियो हो सकता है। तो कौन सी भी company based on their interest जो है वो Reliance Communication के जो एसेट्स है बचे हुए हैं उनको खरीद सकता है और फिर वो जो है एसेट खरीदने के बाद वो उनके कंपनी के ग्रोथ के लिए डेफिनेटली उसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे बहुत अनसर्टेन है कि Reliance Communication के साथ क्या हो सकता है। इतना तो मैं फॉर श्योर बोल सकता हूँ कि इस प्राइस रेंज में फिर से Reliance Communication को देखना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो यही डिटेल्स थी फ्रेंड्स और यही दो न्यूज़ थी जो आपको इन्फॉर्म करती है और इंटीमेट करती है कि Reliance Communication ऑलरेडी बैंक्रप्सी की तरफ़ जा चुका है। तो इसमें यहाँ पे कोई होप्स मत रखिए या कोई भी रिटेल इन्वेस्टर ये शेयर बहुत ही सस्ता है आ, इसकी वजह से इसको बाय मत कीजिए। बाकी सब भी एनालिसिस कीजिए कंपनी की स्टेट क्या है फ्यूचर क्या हो सकता है वो सब चीज़ें देखिए और उसके बाद ही ये नहीं किसी भी शेयर में आपको बाइंग पोजीशन बनानी चाहिए उसके बाद। तो यही सब डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। आने वाले टाइम पे भी मैं बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहता हूँ तो आप लोग प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you for watching this video.